Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Vikas31Tech। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको यूट्यूब की सबसे इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन को चलाना सिखाऊंगा जिसका नाम है yt studio application. अगर आप एक यूट्यूबर हैं तो आपने yt studio application का नाम ज़रूर सुना होगा, और अगर आप अपने मोबाइल फ़ोन से अपने यूट्यूब चैनल को ऑपरेट करते हैं तो उसके लिए आपको yt studio application की ज़रूरत ही पड़ती है। तो आपको ये ज़रूर पता होगा अगर आप एक मोबाइल यूज़र हैं तो, क्योंकि उसी की सहायता से आप अपने यूट्यूब चैनल को मैनेज करते हैं। उसकी वीडियोज़ में कुछ भी आपको एडिट करना होता है, टाइटल, टैग्स, डिस्क्रिप्शन या कुछ भी सेटिंग, तो आप वो yt studio के अंदर करते हैं। तो मैंने इस yt studio के ऊपर पहले भी वीडियो बनाई थी और आपको सिखाया था कि आप किस तरीके से yt studio application को चला सकते हैं। लेकिन अब 2022 में yt studio का जो इंटरफेस है वो बिल्कुल बदल चुका है। उसमें काफ़ी सारे अपडेट्स हो चुके हैं, उसमें काफ़ी सारे फंक्शंस, फीचर्स ऐड हुए हैं जिनको आपको सीखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं yt studio application का कंप्लीट ट्यूटोरियल आपको दूंगा, आपको पूरी जानकारी उसमें दूंगा, उसको अच्छे से सिखाऊंगा कैसे उसको चलाना है, कैसे यूज़ करना है। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है और साथ में आपको मैं कुछ ऐसी टिप्स भी दूंगा जिससे आप अपने चैनल पे अपने व्यूज़ और सब्सक्राइबर को बढ़ाने में आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी और हो सकता है आपका चैनल भी जल्दी ग्रो हो जाए अगर आप इन टिप्स को फॉलो करेंगे। लेकिन आपको वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना होगा क्योंकि मैंने जो ये टिप्स दी हैं वो इस वीडियो के बीच बीच में दी हैं, तो आपको वीडियो पूरी देखनी होगी। अगर आप स्किप करेंगे तो हो सकता है आपसे कोई टिप मिस हो जाए, इसलिए आपको वीडियो को पूरा शुरू से लेके अंत तक देखना है। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। तो हमें सबसे पहले प्ले स्टोर के अंदर जाना है और यहाँ पे हमें ऊपर सर्च करना है yt studio, yt studio लिख के सर्च कर देना है। और हमें यहाँ पे अगर हमारी एप्लीकेशन अपडेट नहीं है तो उसे अपडेट कर लेना है। मेरी एप्लीकेशन अपडेट है तो मैं सिंपल इस पे ओपन पे क्लिक करता हूँ, yt studio application को ओपन करता हूँ। तो ये कुछ इस तरीके से हमारे सामने एप्लीकेशन खुल जाती है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे बिल्कुल नया लुक है, सारी चीज़ें यहाँ पे बॉटम में आ गई हैं। आप देख सकते हैं dashboard, content, analytics, comments, playlist, सब कुछ आपको नीचे देखने को मिलता है। पहले लेफ्ट साइड में लेफ्ट कॉर्नर पे देखने को मिलता था आपको सारा। तो मैंने एक डमी चैनल से इसमें लॉगिन किया हुआ है। आपको भी अपने ओरिजिनल चैनल से जिससे आप लॉगिन करना चाहते हैं, जिससे आप अपना यूट्यूब चैनल चलाते हैं, उससे आपको लॉगिन कर लेना है। और yt studio की अब सारी एक एक चीज़ को मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ, तो वीडियो को ध्यान से देखना और पूरा देखना, और इसमें टिप्स भी दूंगा, तो वीडियो को स्किप तो बिल्कुल भी मत कीजिएगा। तो यहाँ पे सबसे पहले आप देख सकते हैं ये आपका डैशबोर्ड है, सबसे नीचे जो हमने क्लिक किया हुआ है डैशबोर्ड ही है ये। और यहाँ पे आपको सबसे पहले ऊपर चैनल का नाम दिखाता है, आपके सब्सक्राइबर दिखाता है। उसके बाद एनालिटिक्स में आपके 28 जो लास्ट 28 दिन में जितने व्यूज़ आए हैं वो यहाँ पे दिखाता है। उसके बाद वॉच टाइम दिखाता है कितना आया है और सब्सक्राइबर कितने आए हैं आपके चैनल के ऊपर, तो वो यहाँ पे शो करता है। उसके बाद नीचे कंटेंट हैं, यहाँ पे जो भी वीडियोस डालते हैं लेटेस्ट, यहाँ पे तीन वीडियो दिखाता है ऊपर की। उसके बाद नीचे यहाँ पे आप देख सकते हैं लेटेस्ट कमेंट्स का सेक्शन है। यहाँ पे जो भी कमेंट्स लेटेस्ट कमेंट आएंगे आपकी वीडियो के ऊपर वो यहाँ पे शो होंगे, आप देख सकते हैं। ठीक है, तो डैशबोर्ड में तो यही है सब। और ऊपर यहाँ पे आपको एक नोटिफिकेशन का ऑप्शन भी मिलता है जो राइट कॉर्नर पे है, टॉप पे। यहाँ पे एक तो चैनल का आइकन है आपके और साइड में इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये नोटिफिकेशंस का ऑप्शन है। कोई भी आपके वीडियो को लाइक करता है, कमेंट करता है तो यहाँ पे अभी आपको नोटिफिकेशन मिलता है उसका। बैक आ जाएंगे। अब सेकंड जो ऑप्शन है इसमें कंटेंट पे नीचे बॉटम में जो कंटेंट है उसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ से हमारी चैनल की जितनी भी हमने वीडियोस डाली हैं यहाँ पे वो सारी वीडियोस आपको शो हो जाएंगी। आप चाहें तो किसी भी वीडियो पे क्लिक करके, जैसे मैंने इस पर क्लिक किया और यहाँ से आप इसमें एडिट कर सकते हैं, एडिट वाले पेंसिल वाले आइकन पे क्लिक करके तो यहाँ से आप कुछ भी एडिट कर सकते हैं इसमें, जैसा कि आपको पता भी होगा, आप करते भी होंगे, आप मोबाइल यूज़र हैं तो, क्योंकि yt studio application काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एक मोबाइल यूज़र के लिए। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको शॉर्ट्स की एक सेक्शन मिल जाता है। यहाँ पे अगर आप कोई भी शॉर्ट अपने चैनल के ऊपर डालते हैं तो वो यहाँ पे शो होती है। उसके बाद आपको यहाँ पे एक लाइव का सेक्शन दिखता है जिसमें अगर आप लाइव करते हैं अपने यूट्यूब चैनल पे तो वो सारी वीडियोस आपको यहाँ पे शो होंगी, जो जो आपने लाइव की होगी वो आपको यहाँ पे नज़र आएगी। तो कंटेंट में यही है। उसके बाद एनालिटिक्स थर्ड नंबर पे जो ऑप्शन है, एनालिटिक्स पे हम क्लिक करते हैं। इसमें आप देख सकते हैं सबसे पहले ओवरव्यू है। ओवरव्यू में आपको सबसे पहले यहाँ व्यूज़ दिखा रहा है जो आपके पिछले 28 दिन में आए हैं। तो मैं व्यूज़ के ऊपर क्लिक करूँगा तो आप देख सकते हैं यहाँ से पिछले 28 दिन में जितने व्यूज़ आए हैं वो आपको यहाँ पे शो हो जाते हैं। और ये लास्ट 28 डेज़ वाले पे क्लिक करेंगे और यहाँ से आप जो चाहे जब तक का चाहे देख सकते हैं। लास्ट सात दिन का देख सकते हैं, नब्बे दिन का देख सकते हैं, पिछले लाइफ टाइम देख सकते हैं। जैसे मैं लाइफ टाइम पे क्लिक करता हूँ तो मेरे को लाइफ टाइम इतने व्यूज़ आए हैं तो ये इस तरीके से दिखा देता है। उसके बाद बैक आ जाएंगे और बैक करेंगे और उसके बाद यहाँ पे स्क्रॉल करेंगे इसको तो यहाँ पे वॉच टाइम है। लास्ट 28 दिन में आपके चैनल के ऊपर कितना वॉच टाइम आया है तो इस वॉच टाइम पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपको वो वॉच टाइम दिखा देगा। और यहाँ पे भी आप लाइफ टाइम का करेंगे तो यहाँ पे आपका वॉच टाइम दिखा देगा लाइफ टाइम का, जब से भी आपने यूट्यूब चैनल बनाया है तब से लेके अब तक कितना वॉच टाइम आया है। उसके बाद आपको बैक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे फिर से स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे आपको सब्सक्राइबर शो होंगे, इस पर क्लिक करेंगे तो लास्ट 28 डेज़ के आपके कितने चैनल पे कितने सब्सक्राइबर आए हैं उसके उसी तरीके से आप यहाँ पे क्लिक करके किसी के भी देख सकते हैं, कितने भी टाइम पहले के आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद बैक कर लेंगे।
तो ये तो हो गए यहाँ पे जो ऊपर स्क्रॉल वाले सेक्शन में सारी चीज़ें हैं। उसके बाद नीचे आपको टॉप वीडियोस का एक ऑप्शन दिखाई देता है। इसमें आपकी वो वीडियोस होती हैं जिस पे लोग देखना ज़्यादा पसंद करते हैं। तो यहाँ पे मेरी पहली टिप ये है आपको कि आपकी जैसे जो टॉप वीडियोस में आ रही है आपकी वीडियो, मतलब जिस कैटेगरी की वीडियो को लोग देखना ज़्यादा पसंद कर रहे हैं उसी के ऊपर वीडियो बनाएंगे तो आपको व्यूज़ ज़्यादा मिलने की संभावना है, आपके व्यूज़ इंक्रीज़ होंगे, लोग उसे पसंद करेंगे तो सब्सक्राइब भी करेंगे। तो ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। उसके बाद नीचे यहाँ पे रियल टाइम व्यूज़ आते हैं आपके कि लास्ट 48 आवर्स में आपके चैनल के ऊपर कितने व्यूज़ आए हैं, ठीक है। इस पर आप क्लिक करके देख भी सकते हैं, लास्ट सिक्सटी मिनट के भी देख सकते हैं और 48 आवर्स के देख सकते हैं। उसके बाद बैक आ जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे ऊपर ही अब आपको रीच का एक ऑप्शन दिखाई देगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ से अब आपके चैनल के ऊपर कितने इंप्रेशन आए हैं, सबसे पहले यही है 28 दिन के अंदर आपको इस पर क्लिक करना है। तो यहाँ से आप चेक कर सकते हैं 28 दिन में, और फिर 28 डेज़ पे आप क्लिक करके कितने भी टाइम का चेक कर सकते हैं यहाँ से, ठीक है। बैक कर लेंगे, फिर से बैक आ जाएंगे। उसी तरीके से आप इंप्रेशन क्लिक थ्रू रेट यहाँ से चेक कर सकते हैं। तो इस पर हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये भी उसी तरीके से खुल जाएगा कि लास्ट 28 दिन में हमारे चैनल के ऊपर कितने इंप्रेशन क्लिक थ्रू रेट है, तो वो यहाँ पे दिखाई दे जाएगा आपको। लाइफ टाइम करेंगे तो लाइफ टाइम का आपको दिखाई दे जाएगा, ठीक है, इस तरीके से। तो बैक आ जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे स्क्रॉल करेंगे तो व्यूज़ आ गए जो मैंने आपको बताया था अभी, और यहाँ पे यूनिक व्यूअर्स आ गए कि मतलब कितने व्यूअर्स ऐसे हैं जो आपको देखना पसंद कर रहे हैं, बार बार आपके चैनल पे आते हैं, मतलब आप कोई भी वीडियो डालते हैं तो वो आपको ज़रूर देखते हैं। तो यही बैक कर लेंगे। इसके नीचे आपको यहाँ पे दिखाई देगा ट्रैफिक सोर्स टाइप, मतलब आपके चैनल पे जो ट्रैफिक आ रहा है वो कहाँ से आ रहा है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे चैनल पेजेस यूट्यूब सर्च से ही आ रहा है मेरा ज़्यादातर ट्रैफिक, तो ये आपको यहाँ पे शो करेगा। उसके बाद टॉप एक्सटर्नल सोर्स, अगर किसी एक्सटर्नल सोर्स से आ रहा है तो वो यहाँ पे शो करेगा आपको। उसके बाद टॉप यूट्यूब सर्च टर्म, मतलब आपके यूट्यूब का जो चैनल है उस पर कौन से कीवर्ड से ज़्यादा सर्च हो रहे हैं वो आपको यहाँ पे वीडियोस दिखाएगा, जिन कीवर्ड्स को लोग ज़्यादा सर्च कर रहे हैं। तो यहाँ पे दूसरी टिप ये है कि जिन कीवर्ड्स को लोग ज़्यादा सर्च कर रहे हैं और आपकी जो वीडियो यहाँ पे शो हो रही है उस टॉपिक पे आप वीडियो ज़रूर बनाएं, उससे रिलेटेड टॉपिक्स पे वीडियो ज़रूर बनाएं, तो आपको ज़्यादा व्यूज़ मिलेंगे और ज़्यादा सब्सक्राइबर भी बढ़ेंगे आपके उससे। उसके बाद यहाँ पे top video suggesting your content, जो भी आपकी सजेस्टिंग वीडियो कोई कंटेंट होगा आपकी वीडियोस की टॉप वीडियो के सजेस्ट में, वो आपको यहाँ पे शो होगा। उसके बाद top playlist playing your content, ठीक है, यहाँ पे प्लेलिस्ट आपकी जो सबसे ज़्यादा प्ले की गई होगी वो यहाँ पे शो हो जाएगी, ठीक है। ये सारी चीज़ें यहाँ पे हो गई। उसके बाद ऊपर थर्ड ऑप्शन है एंगेजमेंट का, इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सिंपल आपको वही वॉच टाइम मिलेगा 28 दिन का, कितना आया है आपके चैनल पे, एवरेज व्यू ड्यूरेशन क्या है वो आपको यहाँ पे शो हो जाएगी। उसके बाद नीचे आपको यहाँ पे टॉप कार्ड्स का ऑप्शन मिलता है, जो आई कार्ड हम लगाते हैं वो यहाँ पे शो हो जाएंगे कि आपने I card लगाने से आपके चैनल पे मतलब किसने सबसे ज़्यादा उस पर क्लिक करके देखा है, तो वो वीडियो यहाँ पे शो हो जाएगी आपकी। तो ये आपकी थर्ड टिप हो गई कि आपको I card ज़रूर लगाने हैं अपनी वीडियो में, ताकि कोई भी जब आपकी वीडियो को पूरा देख ले उसके बाद उसको I card में, या फिर आप कुछ वीडियो में ऐसा बोलें कि I card में उसका लिंक दें वीडियो का और उसे क्लिक करे वो वहाँ से I card पे क्लिक करके, तो उससे आपका वॉच टाइम भी बढ़ेगा और वीडियो अच्छी लगेगी तो सब्सक्राइब भी करेगा वो आपको। तो I card लगाना बहुत ज़रूरी है आपको वीडियो में। उसके बाद यहाँ पे टॉप प्लेलिस्ट है, वही watch time hours last 28 days में आपकी टॉप प्लेलिस्ट पे कितना वॉच टाइम आया है वो आपको यहाँ पे शो हो जाएगा। उसके बाद फोर्थ ऑप्शन है यहाँ पे ऑडियंस का, तो यहाँ पे आपको रिटर्निंग व्यूअर्स देखने को मिल जाएंगे, ठीक है, यूनिक व्यूअर्स यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे और यहाँ पे सब्सक्राइबर आपको देखने को मिल जाएंगे। उसके बाद नीचे आपको यहाँ पे when your viewers are on YouTube, आपके व्यूअर्स जब भी यूट्यूब पर आएंगे वो यहाँ पे आपको शो होगा। ये मेरा एक डमी चैनल है इसलिए आपको शो नहीं हो रहा, आपको अपने चैनल में ज़रूर यहाँ पे शो हो रहा होगा कि वो कब कब आपके चैनल, जो आपके सब्सक्राइबर्स हैं वो कब कब यूट्यूब पर आते हैं। उसके बाद नीचे यहाँ पे एज है, आपको यहाँ पे एज भी शो होगी कि कितनी उम्र के लोग आपको देखना पसंद कर रहे हैं आपकी वीडियो को। उसके बाद यहाँ पे जेंडर भी आपको शो होगा कि वो मेल है या फीमेल है, वो आपको यहाँ पे शो होगा सारा। ये एक डमी चैनल है इसलिए इसमें आपको वो शो नहीं हो रहा है, लेकिन आपको अपने चैनल में यहाँ पे सब कुछ शो हो रहा होगा। और यहाँ पे टॉप जियोग्राफिक्स आपको शो होगा। उसके बाद टॉप सबटाइटल, यहाँ पे लैंग्वेज आपको शो होगी। वॉच टाइम फ्रॉम सब सब्सक्राइबर्स, सब्सक्राइबर से जितना वॉच टाइम आया है आपको लास्ट 28 डेज़ में वो यहाँ से शो होगा। अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप लाइफ टाइम भी कर सकते हैं, ठीक है, वो सब में सेम फंक्शन है। आप सब पे क्लिक करके लाइफ टाइम जितने दिन का देखना चाहें लास्ट वो आप देख सकते हैं। उसके बाद other videos that your audience watched, तो यहाँ पे जो अदर वीडियोस हमारी ऑडियंस वॉच करती है वो यहाँ पे शो होंगी आपको। और अदर चैनल्स जो वो देखती है वो ऑडियंस, मतलब जो ऑडियंस आपकी, जो सब्सक्राइबर्स हैं जो आपके चैनल को देखते हैं, आपकी वीडियोस को देखते हैं, वो और किस किस चैनल को देखते हैं वो यहाँ पे आपको शो हो जाएगा सारा डाटा। तो ये इसमें ऑडियंस होगी, ये सारा एनालिटिक्स के अंदर आ गया हमारा, ये सारा इसका एनालिटिक्स है। उसके बाद फोर्थ ऑप्शन इसमें आता है नीचे टॉप बॉटम में कमेंट्स का, तो यहाँ पे आपके चैनल के ऊपर जितनी भी कमेंट्स होंगी वो सारी आपको यहाँ पे शो हो जाएंगी, ठीक है। उसके बाद लास्ट ऑप्शन इसमें प्लेलिस्ट का है, जो भी आपने अपने चैनल पे प्लेलिस्ट बनाई होगी वो आपको यहाँ पे शो होगी। और एनालिटिक्स में आपको एक चीज़ और बता देता हूँ मैं, यहाँ पे अगर आपका चैनल मोनेटाइज है तो यहाँ पे ऑडियंस के बाद आपको रिवेन्यू का एक ऑप्शन दिखाई देगा।
तो उसमें आपके सारा जो भी अर्निंग है वो आपको शो होती है। तो अगर आपका चैनल मोनेटाइज है तभी वो आपको शो होगा ऑप्शन, वरना नहीं होगा। ठीक है, तो ये सारी सेटिंग्स हैं यूट्यूब स्टूडियो को। अब आप अच्छे से चलाना सीख गए होंगे, इसकी एक एक चीज़ को मैंने एक्सप्लेन कर दिया है।
तो फ्रेंड्स, अब आपने ये अच्छे से सीख लिया होगा कि आप किस तरीके से yt studio application को चला सकते हैं, उसे यूज़ कर सकते हैं। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी, कोई भी क्वेश्चन है आपके माइंड में, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.